सो हे गैस यह है मेरे पास नथिंग फोन टू ए और इस फोन को मैं 6 महने से ऐस परसनल फोन यूज कर रहा हूं तो 6 महने में में को क्या प्रॉब्लम आया है कैसा फोन चल रहा है और आज के डिट में यह फोन आपके लिए अंडर 25,000 लाइक यह फोन आपको 22,000 रुपए में अ इस वीडियो को छोड़ कर मेरे पीछले 6 महने के पूरे वीडियो आप देख लो जिस भी वीडियो में मेरे हाथ में यह फोन नहीं होगा समझ लेना वो जो वीडियो हो नथिंग फोन टूए से ही शूट हुआ है तो कहीं पर बैक कैमरा से शूट हुआ है जनरली इस टूड को थोड़ा सा लाइक मेरे को अच्छा नहीं लगा क्योंकि यह stock android phone है Google के keyboard अगरे इसमें मिलते हैं तो Samsung के clipboard को बहुत जादा मैंने यूज किया क्योंकि Samsung का clipboard जो है बहुत अच्छे contact जो है बहुत सारे चीज़े copy paste करके रख सकते हैं बहुत सारा साथ में screenshot अगरे हर चीज थोड़ा सा मेरे को easy लगता था लेकिन इसमें होता है बट उतना मसा नहीं आ रहा है थोड़ा सा lengthy है इसमें चीजें आसानी से मिलती नहीं है तो वो मेरे को थोड़ा सा लगा लेकिन हर चीज क्लिप बोर्ट को छोड़के इस phone का हर चीज मेरे को बहुत अच्छा लगा जो customization है लिफ लाइट है और होम स्कृन में वाइफाई वगरा आ जाता है लोक स्कीन में भी आ जाता है जो सारे फीचर से ना वह इस फोन के मेरे को one of the best लगे तो परसनली यह फोन मेरे को पसंद भी आ रहा है और जहां पे नहीं आया वह तो मैंने आपको बताई दिया बैटरी क से बात करते हैं स्टाइंग से यहां पर 5000 एमेच के बैटरी है और मैं इससे पहले सामसंग का M51 यूस करता था जिसमें 7000 एमेच बैटरी था तो मैं एक बार चार्ज करता तो दिन भर मलब अपन कंटेंट करेटर का क्या है दिन भर इदर उदर स्क्रॉल करते रहते हैं अप दे ही चार्ज करता था लेकिन इस फोन में ऐसा है ना अगर मैं मॉर्निंग में 100% करता हूं 5000 एमेच इसमें बैटरी है और हां मैं सैमसंग का ही चार्जर यूस करो इसमें 25 वाट और अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा तो देख सकते हो बहुत अच्छा रिजाल्ट है सैमसिक के चार्जर के साथ इस फोन का तो जब इस फोन को हम लग यूज करते हैं तो यहाँ पे यूज करने के बाद लाइक दिन भर तो मेरा निकल जाता है लेकिन इसको मेरे को फिर से चार्ज करना पड़ता है या कभी आंट-बजे कभी 6 बजे यूज के इस आप से तो सा कब थी के बहुत जादा बुरा नहीं है लेकिन इससे पहले साथ जाना में बैटरी था इस वज़े से शायद मेरे को लग रहा है मेरा पहला फोन था वह ज्याद अच्छा बैटरी वाला था यह जो फोन है बैटरी के मुकाबले लाइक अभी जो है हम लोग नहीं स्टूडियो कर रहे तो अभी आउट्डोर शूट कर रहे तो क्या होगा कुछ दिन पहले लाइक मेरे को बिलकुल भी टाइम नहीं था मैं कंटेट वागरे क्रियेट नहीं कर रहा था आप लोग मेरे चैनल में विजिट करके देख सकते हो कि पाच्छे दिनों से मैं वीडियो ही नहीं पीच में एक आथ वीडियो डाल रहा हूं क्यूंकि मेरे पस्टाइम ही नहीं है बहुत सारे काम पढ़ रहे है एकदम और मोबाइल यूज करने का भी टाइम नहीं है तो बहुत सारे जो घर के काम है नया घर सिफ्ट करने सब काम जो हो रहा है न इसकी वज़े से ना मैं फ ट्विटर वगेला स्कॉल करना वह नहीं कर रहा था तो जब मैं नॉर्मल यूज कर रहा था लाइक जो नॉर्मल बंता करता है तो यह जो फोन है ना मस्त बैक अप दे रहा था कमाल का मैं मतलब साम को देख रहा हूं तो मातर इसमें 50% बैटरी ड्रॉप हुआ है देन उसक कॉफिस बहुत है नॉर्मल यूजर हो कॉल वगेरा में बात करते है ऐसा वैसा कभी काना सुले कभी कुछ कर लिए ऐसा काम करते हो तब यह फोन आपको बहुत अच्छा बैक अप देगा लेकिन अगर आप रील स्क्रॉल करते हो दिन भर गेमिंग करते हो आपको इसका बैक सभ्री बहूत जादा पसंद में आएगा अब यहां पर बात करें इस फोन में बग किया है ऐसी फॉन वन्में इसे या फिर वह यूजर नॉर्मल उज़र इसके फोन में ज्री noch राया है कि तो ठोड़ा सा लएक देख सब्सल्स लेता तो हुआ था बट एक यूटूबर को भी ग्रीन लाइन आया था पता नहीं उसने क्या किया था पानी भी डुबाया था या फिर ऐसे ही आ गया होता है कोई-कोई-कोई फोन में हो जाता है बट मेरे फोन में अभी एसा कोई भी प्रॉब्लम नहीं है और मैं सॉफ्टर पूरा कर रहा हूं अच्छे से कोई भी दिक्कत नहीं क्योंकि कंटेंट भी क्रियेट करना पड़ता लेकिन एक प्रोटिप में देना चाहता हूं कि एक बर किसी की वीडियो अगरा देख लेना उसने सॉफ्टर अप्डेट करी है प्रॉब्लम आ रहा है नहीं आ रहा है व फिर कुछ भी हो स्मार्टफोन हो कोई भी अमलेट डिस्प्लेई या फिर टच वाला लैप्टॉप हो सब में ग्रीन लाइन इशू एकदम कॉमन हो गया है यार हर फोन में मैं देख रहा हूं अप चाहे सॉफ्टर अपडेट करो मत करो आप अपडेट कर रहे हैं मैंने बा इसका स्कीन जो है यूई जो है यूज कर रहा हूं आप इस टॉक एंड्रोइड एज यूज कर सकते हो आपकी मर्जी है इस पे ना कभी-कभी कॉल आता है लाइक आउट्डोर में रहते हैं या फिर धूप अगरे में रहते तब क्या होता है फो यहां पर आपको फिंगर प टाप करते हैं तो फोन रीसीव होता है तो कुछ भी हो जाता है फिर इसके बांद है यह पर दोटा ही है यह फोन में बिए फेर सिर्फ में फॉन प्रॉब्लम है प्लीस कमेंट करके जल्दी से बताना और इस फोन के क्यामरा की बात करते हैं थोडबहूत आप सेम्पल देख कि आप मेरे पीछले पूरे वीडियो से देख लो छह मैंने के जिसमें भी मेरे हाथ में फोन नहीं है मतलब समझ जाना कि वो नथिंग फोन टूए से शूट हुआ या तो इस्टूडियो में है तो फ्रेंट कैमरा आउट्डोर है तो बैक कैमरा लेकिन फिर भी अभी जश्ट आपको लग रहा है क्वालिटी थाउजन एटी थाटी एपेस आप वीडियो रिकॉर्ड करते हो वाइड एंगल पे भी सिफ्ट कर सकते हो तो एक बड़ वाइड एंगल करके दिखाना तो आप लोग देख सकते हो यहां पर हम लोग वीडियो बना रहे है और वाइड एंग दोनों मेरे लिए बेस्ट है क्योंकि मैं इसी फोन से वीडियो शूट कर रहा हूं आप मेरे पिछले वीडियो देख सकते हो मैं दुबारा रेपीट कर रहा हूं ताकि आप लोगों को थोड़ा सा और अच्छा सा देखने को मिले कांटेंट कि कैसा इसमें किसली इसको यू यूज किया जा सकता है क्यूंकि मैं बहुत ज़्यादा प्रो टाइप का यूज कर रहा हूं इस फोन को और हाँ वीडियो एडिटिंग भी कभी-कभी करता हूं हालाकि मिर पास गेमिंग पीसी है और लाइक मेरा भाई भी कभी-कभी एडिट कर देता है तो अब ज्यादा एडिटिंग नहीं हा छो प्रोंसी से वीडिटिंग तो नहीं हा लेकिन शॉर्ट्स वीडियो हो गया जो वह कोश्यादा पसंद में आत्रहा है इसका जघ्मींए यूप यह वाई और ग्लोक है अपहीं फोन निकालिओ बंदा सामने वाला देखके इसको judge करना start कर देता है फिर अगर वो नहीं जानकार है तो वो बोलेगा भाई ये 50,000 वाला phone है लगता है कि हाँ मैंने कुछ premium चीज अपने हाथों में रखा है और हाँ ये जो cover है इसका original है और मेरे पस का पाव वेर का भी cover है तो उसका give up भी चल रहा है जाकर participate कर सकते हो तो overall इस phone में ऐसाच कोई problem नहीं है phone बहुत बढ़िया चल रहा है और वो call receive वाला bug मैंने आपको बताया उसके अलावा मेरे को इस phone में कोई भी दिक्कत नहीं है आप लोग बोलोगी कि क्या phone heat करता है नहीं बिलकुल भी heat नहीं करता है जब हम 4K में बहुत जादा 10-20 मिनट का video record करते तब यह कहीं पर heat करता है वरना बिलकुल भी heating issue ऐसा कोई भी problem इस phone में नहीं है और सब ज़्यदा पसंद इसका quality और ring tone मेरे को आते हैं और साथ में glyph light effect आते हैं और जो मैंने आपको बता होम बटन में आप हर चीज कर सकते हो और हाँ clipboard वाला थोड़ा सा अगर Samsung वाला clipboard मिल जाता ना तो दिल खुस हो जाता क्योंकि Samsung का जो feature है वो थोड़ा सा जादा बहतर है बट यह भी कुछ कम नहीं है चुक अंड्रोइट के साथ बहुत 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 लुक और डिजाइन और बहुत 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 का complete review after six months और मेरे ये फोन बहुत सही है एक प्रो टिप और दे रहा हूं अगर आप इसके पीछे में एक skin लगा लेना मैंने खुद इसके पीछे में skin लगाया हुआ है और skin लगाने से क्या होगा आपके phone में कोई scratches नहीं पड़ेंगे और आप कोई भी phone ले लो सरफ nothing नहीं आप कोई भी phone ले अगर आपका back का glass यह glass में भी कुछ दिन के बाद लगी जाता है तो समय समय पर cover को निकाल के साफ कर लिया करो और एक skin लगा लिया करो ताकि कोई भी scratches वगेरा ना आए और मैंने skin लगाया हुआ है और जैसे ही एक साल वगेरा होगा न तो मैं इसको निकाल कर आपको वीडियो बना कर दिखाऊँगा कि इसकी लगाने से और नहीं लगाने से क्या फायदा होता है तो अब देखो काफी premium लग रहा है मेरा phone तो बस guys hope आपको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद में आए होगा वीडियो अगर पसंद आए ते चैनल का सब्सक्राइब कर देना वीडियो को लाइक कर देना और थैंक्स फर वाचिंग गाइस बाए